खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और abp news को सब्सक्राइब कीजिए।
और ये gautam gambhir BJP में शामिल हो रहे हैं।
श्री gautam gambhir जी को सदस्यता की पर्ची देंगे। मेरा श्री Arun Jaitely जी से आग्रह है कि इस अवसर पर अपना उद्बोधन करें।
मित्रों, पिछले कई दशकों से भारतीय जनता पार्टी का काफी विस्तार हुआ है। देश के अन्य हिस्सों में भी पहले जहां हम कमजोर होते थे वहां भी विस्तार हुआ है। आज हम वहां भी जीतने की स्थिति में हैं। और एक प्रकार से एक वक्त कहा जाता था कि हम एक काडर बेस्ड पार्टी हैं, वो आज भी हमारी विशेषता है। लेकिन उसके साथ साथ हम काडर बेस्ड मास पार्टी भी बने हैं, जिसकी कि एक बहुत बड़ी फॉलोइंग और देश का सबसे बड़ा राजनीतिक दल हैं हम। और हमारी पार्टी में हमारे कार्यकर्ता भी नेतृत्व तक पहुंचते हैं और प्रमुख नागरिक जो देश के हैं, विशेष रूप से जिन्होंने किसी ना किसी क्षेत्र में एक्सीलेंस प्राप्त की हो, ऐसे लोगों को भी पार्टी में लाना, और क्योंकि देश की बागडोर हमारी पार्टी के और हमारे सहयोगियों के हाथ में है और उम्मीद है कि रहेगी, तो इस प्रकार के लोगों से हर क्षेत्र की ओर पार्टी का, सरकार का, देश की नीति का ध्यान जा सके, ये एक हमारी पुरानी नीति रही है। We are also a cadre-based mass party now, where there is a lot of space and most of our leaders have emerged from our cadre, but we laterally also induct people who achieved excellence in various fields. तो आज श्री gautam gambhir प्रसिद्ध नाम है, बहुत दशकों तक क्रिकेट खेलते रहे और क्रिकेट में एक बहुत बड़ा स्थान हासिल किया। विशेषता ये है कि ये दिल्ली में ही जन्मे पले, यहीं पर पढ़े और दिल्ली में मॉडर्न स्कूल, फिर हिंदू कॉलेज और उसके बाद दिल्ली में हर स्तर पर क्रिकेट खेली। Under 16, under 19, Ranji trophy, captain रहे दिल्ली के बहुत सालों तक। हिंदुस्तान के लिए क्रिकेट खेली और एक्सेल किया अपने करियर में। आईपीएल में 2 टीमों के कैप्टन रहे और उसके बाद 2007 में T20 का वर्ल्ड कप जो भारत ने जीता और 2011 में 50 ओवर ODIs का वर्ल्ड कप जो भारत में जीता, तो उसके फाइनल्स में इनकी पीक परफॉर्मेंस ही एक प्रकार से दोनों जीतों में इनका बहुत बड़ा रोल था पिछले दोनों विश्व कप में। और आज ये भारतीय जनता पार्टी को में शामिल हो रहे हैं और अपने क्षेत्र में काम करने के बाद क्रिकेट की फील्ड में खिलाड़ी के रूप में आप रिटायर रहे हैं, लेकिन खेल के साथ जुड़े हुए हैं, कमेंटेटर के रूप में, एक विशेषज्ञ के रूप में। तो आज ये पार्टी में शामिल हो रहे हैं। हम इसको एक बहुत ही महत्वपूर्ण इंडक्शन अपनी पार्टी में मानते हैं और मैं उनका स्वागत करता हूं। अभी वो राष्ट्रीय अध्यक्ष जी से भी मिले हैं और पार्टी में आने से इनका जो पूरा टैलेंट है उसका पार्टी प्रयोग करेगी और मुझे विश्वास है कि पार्टी को इनके आने से बहुत बहुत लाभ होगा। मैं इनका स्वागत करता हूं।
एक मिनट, इससे पहले कि gautam gambhir जी आपके सामने अपने विचार रखें, रवि जी इस अवसर पर कुछ कहना चाहते हैं।
मित्रों, जो माननीय Arun Jaitely जी ने कहा है, सर उसमें दो चीजें जोड़नी है। gautam gambhir जी अभी तक भारत की ओर से 58 टेस्ट मैचेस खेल चुके हैं और 150 वनडे, और he has contributed about 11,000 runs in international cricket on behalf of India. तो देयरफॉर उनका प्रोफेशनल स्टैचर क्या है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की लीडरशिप से प्रभावित होकर और जो भारत ऊंचाई पर बढ़ रहा है उनकी अगुवाई में BJP एनडीए के साथ, इसने उन्हें बहुत प्रभावित किया है, जिसके कारण वो BJP में आज ज्वाइन कर रहे हैं।
मैं 2, 3, 4 मिनट्स
बाकी अनिल जी, अब तो गौतम जी,
2-3 सेंटेंस हिंदी में भी बोल देना,
बाकी अब मैं gautam gambhir जी से आग्रह करूंगा कि जो भी उनको इनिशियल कमेंट्स करना है ज्वाइन करने का बताएं।
थोड़ा सा हिंदी में भी बोल देना।
इसको नीचे कुछ।
Good afternoon, everyone. First of all, I would like to thank Jaitley sir, Ravi Shankar Prasad sir, and BJP for giving me this opportunity to be doing something special for the country. And जैसे सर ने बोला कि obviously मैं हमारे प्राइम मिनिस्टर से बहुत प्रभावित होकर और उनके विजन से बहुत प्रभावित होकर I'm joining this party, and I'm sure that I'm going to live up to their expectations because I've done whatever I could in cricket, and this is a fabulous platform for me to do something really good for this country and take this party forward and make this country a much better place to live. So I'm sure, जैसे सर ने मुझे बोला, with sir's blessing, and I'm going to try and do my best, and thank you very much once again.
Jaitley ji, एक ज्वाइनिंग के जैसा कि आपने कहा कि इनके टैलेंट का पार्टी उपयोग करेगी, लोकसभा चुनाव है और जाहिर तौर पर सबसे ज्यादा उपयोग इनको स्टार प्रचारक के रूप में, लेकिन सवाल ये कि क्या लोकसभा कंस्टिट्यूएंसी नई दिल्ली से इनका टिकट का अनाउंसमेंट जल्द होगा या अपने सातों सीटों के साथ ही होगा?
ऐसा है कि पार्टी में एक व्यवस्था है तय करने की, और ये विषय सारे इलेक्शन कमेटी पे छोड़ दीजिए आप। ऐसा ये विषय भी आप इलेक्शन कमेटी पे छोड़ दीजिए, वो पार्टी में शामिल हुए हैं और जो पार्टी कहेगी वही करेंगे। देखिए, वो तो निश्चित रूप से एक कार्यकर्ता के रूप में और एक कैंपेनर के रूप में तो सक्रिय रहेंगे ही। इनका और क्या प्रयोग पार्टी करती है वो औपचारिक रूप से पार्टी निर्णय लेगी, जब निर्णय लेती है आपको बतला देंगे।
विकास भदौरिया,
अरुण जी, मेरा सवाल है, इससे पहले भी कई क्रिकेट स्टार आए और वो चले गए, कई सेलिब्रिटी आए वो चले गए, क्या ऐसा तो नहीं कि इनकी भी विचारधारा उस तरीके की हो?
विकास भदौरिया, विकास
ऐसा है कि अगर आपने इनके ट्वीट्स पढ़े हों जब ये क्रिकेट खेलते थे, और अगर आपको वो विजुअल याद हो जो इनका शायद सबसे प्रसिद्ध विजुअल है कि पाकिस्तान के मैच में जब एक प्रकार से कोई अनप्लेजेंटनेस आई, तो जो हमारा पुराना अनुभव है एक क्रिकेटर था कि वो ज्यादा पाकिस्तानी सिंपथाइजर बन गए, कम से कम इनका इतिहास वो नहीं लगता।
भाई, जो अनिल जी आप एक जो अनिल जी कहेंगे वो जो
पूछे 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 पूछिए।
देखिए, अगर उसकी ज़रूरत होगी तो ज़रूर रहेगा, लेकिन मेरे को लगता नहीं है कि उसकी ज़रूरत ज़्यादा होगी।
विकास भदौरिया,
थोड़ी देर पहले राहुल गांधी से मिलके सैम पित्रोदा निकले। उम्मीद है आप शायद जानते हो सैम पित्रोदा कौन है।
और उन्होंने जो भारत का एयर स्ट्राइक था, जो बालाकोट पे हमला हुआ था, उसकी खिल्ली उड़ाई है। आप इस बारे में क्या कहेंगे?
I think sir ज़्यादा इक्विप्ड है ये।
नहीं, he is asking me. No, he is asking me. देखिए, मैं इसका थोड़ा सा आपको जवाब दूंगा और उसके बाद मैं उसको जो मित्र अंग्रेजी के अखबारों या चैनल से हैं उनके लिए मैं अनुवाद भी कर दूंगा। ये अपने आप में बहुत दुर्भाग्यपूर्ण बयान है। दुर्भाग्यपूर्ण इसलिए है कि जो लोग इस देश को समझते नहीं हैं, इस देश की सुरक्षा को नहीं समझते, इस देश के सेंटिमेंट और जज्बात को नहीं समझते, केवल वही इस प्रकार का बयान दे सकते हैं। भारत की लड़ाई आतंकवाद के खिलाफ 26/11 को शुरू नहीं हुई थी। हम उससे कई पहले टेररिज्म के विक्टिम बन चुके थे और इसलिए हम लोग आतंक से लड़ रहे थे। और हर बार यही होता था कि वो टेररिस्ट आते थे, हम रोकते थे, हम उनको मारते थे, अपने लोगों को बचाते थे और साल में एक दो घटना ऐसी हो जाती थी जहां वो सफल हो जाते थे। उस नीति से जो भारत की एक सिक्योरिटी पॉलिसी रही, विशेष रूप से यूपीए सरकार के दौरान, मोदी जी के नेतृत्व में उसको इवॉल्व किया है। और इवॉल्व किया है इस दृष्टि से कि अब केवल हम देश में अपनी रक्षा करेंगे, जब वो आएंगे तो उनसे निपटेंगे, अब नीति ये नहीं है। और आवश्यकता के अनुसार उसका एवोल्यूशन हुआ है। Our security doctrine has evolved कि जहां से आतंक आरंभ होता है, अपनी रक्षा करने के लिए हम वहां उसको डिस्ट्रॉय करने जाएंगे। सर्जिकल स्ट्राइक भी यही थी और एयर स्ट्राइक्स भी यही थी। दुनिया का एक देश ऐसा नहीं है कि जिसने इसकी निंदा की हो। हमारे दोनों ऑपरेशन सफल हुए, टेररिस्टों को बहुत बड़ा नुकसान हुआ। हमारा एक भी सिक्योरिटी फोर्सेस का पर्सनल, आर्मी का सर्जिकल स्ट्राइक में या एयरफोर्स का एयर स्ट्राइक में सैक्रिफाइस नहीं हुआ।
हमने सिर्फ टेररिज्म पे अटैक फोकस किया और सफल होकर वापस आए और पूरी दुनिया ने हमारा समर्थन किया। अब आज का यह बयान श्री सैम पित्रोदा का यह दिखलाता है कि उनका मानना यह है कि यह गलत किया हमने, ये तो दुनिया के किसी देश ने नहीं कहा, और किसी ने अगर कहा, ये तो ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक नेशंस ने भी नहीं कहा, कंट्रीज ने नहीं कहा, केवल ये पाकिस्तान ने कहा। और उस लाइन को सपोर्ट करने वाले इस देश में आ जाएं और इस देश में एक राजनीतिक दल के आइडियोलॉग हों तो इस देश का दुर्भाग्य है। मैं ये कहूंगा कि देश को अब यह तय करना है कि वो पुरानी जो सिक्योरिटी डॉक्ट्रिन थी कि वो एलओसी और इंटरनेशनल बॉर्डर को पार करके रोज टेररिस्ट भेजें और हम लोग उसको अपने आप को डिफेंड करते रहें। मैं gautam gambhir यहां बैठे हैं तो इसलिए क्रिकेट का उदाहरण देके ज्यादा सरलता से समझाऊंगा। मैच कभी बैक फुट पे खेल के जीता नहीं जाता, फ्रंट फुट पे जीता जाता है, रन तभी बनते हैं। और यही हमारी सिक्योरिटी डॉक्ट्रिन में इवॉल्व हुआ है। अगर गुरु कैसा हो, ऐसा हो और उसके विचार ऐसे हों तो शिष्य कितना निकम्मा निकलेगा, आज इस देश को भुगतना पड़ रहा है।
English, English, English.
It's a very unfortunate statement for India, an Indian point of view, that somebody who's an ideologue of the Congress party has said so. I think such people have no connect with India's security requirements. The pain that we have suffered, the loss that we have suffered over the last 3 decades because of terrorism, and the sentiment of the Indian people and the Indian forces. Our security doctrine has evolved. We were earlier only defending ourselves when the terrorists came within the country. Today it has evolved that we go to the point of origin of terror and make a preemptive strike because the terror is aimed against India. That's the change which has taken place.
Now, every country in the world has supported us at the time of surgical strikes. They have supported us at the time of the air strikes. Only Pakistan was warning us against such an action. They were disapproving it. And they were using the nuclear bluff. On both occasions, the nuclear bluff was also called off. This is now an ideological battle between those who want to defend India through all instruments or strategies at its command, or those who want India to fight against terrorism with kid gloves and with their hands tied behind them. If the tutor has these views, then his student, I think, will do what the present student is doing. This is not the first time that a senior leader of the Congress party has made such a statement. Repeatedly, such statements have been made. I am sure, and I am repeating what I have said earlier, Mr. Sam Pitroda will be very high in his TRPs on Pakistan TV today. I am equally sure that the level of revulsion against his statement in India will also be very high.
Arun ji, एक सवाल Arun
Follow me, follow me.
Gautam, because Mr. Jaitley referred to your tweets and it's known that you've had a very prominent nationalist stand as well. Now, can you comment on what Mr. Jaitley was speaking about on Sam Pitroda? I'll just give you a reference to what he said. He basically said that after 26/11, just because 8 persons entered the country and attacked the country, that doesn't mean we go all guns blazing at an entire nation. Pakistan cannot be blamed.
See, I echo what sir has just said, and I'm absolutely of the same opinion, and what sir has just mentioned to all of you. So, totally endorse that statement.
You see, I'll tell you, just adding to what he says in response to your question, there is a basic erroneous premise in that theory, that why blame the whole country for what 8 people entered Mumbai on 26/11. This erroneous premise is a self-deception.
It is based on a presumption that there is a distinction between the state actors and the non-state actors in Pakistan. Post 26/11, the non-cooperative attitude of the Pakistani successive governments and their reaction to Pulwama, coupled with the fact that you had structured camps, not a Shamiana camp in a forest, but these were like military training academies. Such camps operating conclusively shows that there is no distinction between state actors and non-state actors in Pakistan. The non-state actors are only an extended limb of the ISI.
पायल,
मैं एक बात ऐड करना चाहता हूं अरुण जी की अनुमति से। सैम पित्रोदा ये नहीं समझते कि उन 8 लोगों के पीछे पाकिस्तान की पूरी सल्तनत खड़ी है। हाँ।
पायल,
Sir, the Samajwadi Party also in a way is echoing what is being said by the Congress Party. They're saying that we're not questioning the forces, but we're questioning the politicians in the country who are using this.
No, they went a step further. Their stand not only compromises the security of India, it compromises India as a nation. To say that the Pulwama attack was self-engineered, is the Samajwadi Party a propagandist for Pakistan? Pakistan could not have loved anything more than the Samajwadi Party stand. Last question.
Ashok,
देखिए, पार्टी इन सब पक्षों में अपने इंटरनल मैकेनिज्म्स के माध्यम से निर्णय लेती है और पार्टी के सभी लोग, विशेष रूप से जो बहुत वरिष्ठ हैं जिन्होंने इस पार्टी को बनाया है, उस सारी सिस्टम का एक अंग होते हैं। तो इसलिए आपके द्वारा ये शब्द का इस्तेमाल करना, काटा गया एक्सेट्रा, ये उपयुक्त नहीं होगा।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। अभी gautam gambhir जी राष्ट्रीय अध्यक्ष जी से मुलाकात करेंगे, तो जितने अपने कैमरामैन हैं वो सब लोग आ सकते हैं।
Thank you sir.
तो gautam gambhir अब BJP की पिच पर बैटिंग करने को तैयार हैं और इस मौके पर जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई उसमें Arun Jaitely ने सीधा हमला किया राहुल गांधी पर। सैम पित्रोदा के बयान के बहाने उन्होंने राहुल गांधी को निकम्मा तक कह दिया। Arun Jaitely ने कहा कि अगर गुरु के ऐसे विचार हैं तो शिष्य कितना निकम्मा होगा यह समझा जा सकता है। Arun Jaitely ने यह भी कहा कि जो सैम पित्रोदा का बयान है, जो उन्होंने सर्जिकल स्ट्राइक पर, एयर स्ट्राइक पर सवाल खड़े किए, वो दुर्भाग्यपूर्ण है। यह पाकिस्तान की लाइन है और हम बैक फुट पर अब नहीं रहेंगे, फ्रंट फुट पर आकर जवाब देंगे आतंकवाद को।
इस वक्त की बाकी बड़ी खबरों के साथ हम फौरन हाजिर होंगे। आप देखते रहिए ABP news.